हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू सोनी का किचन ऐग्सक्ति टोड़ा खौन दो और वाल जैंड़ा शहां, पमेंद शैकलं कावड्स नारे यक्यास का का यह थो हमने बुद्वाट का दूद्व यह थी व्यांता अपंड़ेशनना का केंछेद व्यायत्रक्त करamo लाइची डाल देंगे जिससे अच्छा फ्लेवर आएगा और जब पानी में बॉयल डा जाएंगे तो उसमें हम शुगर डाल देंगे हमें जो है चासनी नहीं बनानी है खाली शुगर को मेल्ट होने तक पकाना है और आप देख रहे होंगे शुगर जो हलके-लके मेल्ट हो र अब एक बरतन लेंगे जिसमें हमने हल्वा बनाना है जो हमने परफेक्ट माप से देशी गी लिया था उसे डाल देंगे उस बरतन में और थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे जब थोड़ा सा देशी गी मेल्ट हो जाएगा तो इसमें सूजी डाल देंगे जब हल्वा बनाई तो क्यों ना देसी घी में बनाएं बहुत अच्छा टेस्ट आता है आप चाहें तो वैसे कोई से भी ओयल में बना सकते हैं लेकिन मस्टरड ओयल में बिल्कुल भी नहीं बनाएंगे अब हम सूजी को जो है लो फ्लेम पर ही बूनेंगे इस बात का आप खास ध्यान रखीगा सूजी को हम लो फ्लेम पर ही बूनेंगे खुशबू आने तक जब सूजी में से बूनते समय खुशबू आने लगे तो यानि सूजी जो अच्छे से बून गई है और सूजी जो अच्छे से बून गई है बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है यदि आप थोड़ा डार अब कलर पसंद करते है हलवे में तो सुजी को और भून लेंगे यदि आप हलवे का लाइट कलर पसंद करते हैं कि लाइट कलर का हलवा बने तो आप इसमें शुगर सिरब डाल सकते हैं यानि जब सुजी भून जाएगी तब हि जो है बिल्कुल परफेक्ट भुन गई है बहुत ही बड़ी है कुछ भुआ रही है दोस्तों यह फल्वे की रेस्पी जरूर ट्राय करना आपको बहुत पसंद आएगा और आप देख रहे होंगे सूजी या कलर जो है थोड़ा चेंज हो गया है लेकिन आप इस बात का खास द्यान रखेगा फलेम को आप लोवी रखेगा शकर सिर्प जब भी आप डाल रहे हैं एलोवे में फलेम को आप जरूर लोही रखेगा और थोड़ा-थोड़ा करके ही शुगर शिर्प डालिये का एक साथ इकठा बिल्कुल मत डालेगा ístों जो है शुगर सिर्प बहार आ पाने लगेगा आप इसके ओपर जो हमने नारियल बूरा लिया था उसको डाल देंगे बहुत ही टेस्टी है यह हल्वा बना था फिलेम को लोही रखेगा क्योंकि सूजी जो है पानी को जल्दी सोक कर लेती है अब हम हल्वे को लगतार कंटिन्यूजली हिलाते रहेंगे नही ज्यादा गाडा रखना है या पतला रखना है आप अपने एकॉर्डिंग रख सकते हैं लेकिन ये सूजी के हल्वे की रेस्पी आप अपने घर पे जरूर ट्राय करिएगा आपको बहुत पसंद आएगा मैंने पहले भी आप से काजु का हल्वा बदाम का हल्वा गाजर का मुंकी दाल का हलवा, सूजी का हलवा, कड़ा परशाद और नवरातरों में बनाए जाने वाला कंचको के लिए परशाद ये सब मैंने रेस्पीयां आपसे शेयर करी हुई है, आप उने भी फुल वाच कर सकते हैं, मैंने आपसे काफी हल्वे की recipe शेर करी हुई है और आप देख रहे होंगे कि कितना सूजी का हल्वा कितना delicious बना था गाइज आप सच में आप वीडियो में देख रहे हैं यदि आप इस recipe को try करेंगे तो आपको ये सूजी का हल्वा बहुत पसंद आएगा और मैंने इसमें ना कोई ड्रैफरूट एड़ किया है सिर्फ उपर से ड्रैफरूट इसके उपर गार्णिश करेंगे और ये प्लेनी हलवा इतना टेस्टी बना था कि मेरी फैमिली में सब को बहुत पसंद आया तो ये देखिए हलवा जो एकदम परफेक्ट रेड़ी हो चुका है मुझे जादा गारा हलवा नहीं करना है क्योंकि हलवा ठंडा होने के बाद थोड़ा और भी डार्क हो जाता है तो फलेम को हम आफ कर देंगे और हलवे को करेंगे गर्म गर्म सर्व यदि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक वा सब्सक्राइब जरूर करेगा और यदि आप ऐसे डिलिशल रेस्पी के साथ इंज्जॉय करना चाहते हैं तो सोनी का किचन चैनल को आप फालो करते रहिए और ऐसी यमी रेस्पीस का टेस्ट लेते रहिए एंटे क्या जैम आता दी